दोस्तों नमस्कार, pan card और आधार कार्ड को लिंक करना अनिवार्य हो चुका है और इसका लास्ट डेट है 31 मार्च 2023 तक। अगर आप pan card को आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं तो आपका pan card इनएक्टिव हो जाएगा, अर्थात pan card से फाइनेंशियल लेन देन आप नहीं कर पाएंगे और आईटीआर भी फाइल नहीं कर सकते हैं और pan card से जुड़ी कोई भी काम आप नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपका pan card इनएक्टिव है, एक्टिव नहीं है, चालू नहीं है, आपका pan card बंद है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं किस तरह से आप pan card को आधार कार्ड से लिंक कर पाएंगे। pan card को आधार कार्ड से लिंक करने के लिए Income Tax के वेबसाइट पे आ जाएंगे। इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, डायरेक्ट क्लिक करके आप आ सकते हैं। तो इस पेज पे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं लिंक आधार है और लिंक आधार स्टेटस है। तो आपको जो है लिंक आधार स्टेटस पे आपको क्लिक कर देना है ताकि आपको मालूम चल सके कि आपका pan card आधार कार्ड से लिंक है या नहीं। चेक करने के लिए पैन नंबर को यहाँ पे आप फिलअप करें, उसके बाद आधार नंबर को आप यहाँ पे फिलअप करें, उसके बाद व्यू लिंक आधार स्टेटस पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे PAN not link with Aadhaar card, तो यहाँ पे इस तरह का मैसेज आपको आ जाएगा। तो आप समझ जाइए कि आपका जो है पैन आधार कार्ड से लिंक नहीं है, तो यहाँ पे आपको लिंक करना पड़ेगा। इसके लिए लिंक आधार पे आपको क्लिक कर देना है इसी जगह। अब इस पे से शुरू हो जाता है पैन को आधार कार्ड से लिंक करने का प्रोसेस। इसके लिए आप जो है पैन नंबर को यहाँ पे आप इंटर करेंगे, आधार नंबर को यहाँ पे आप इंटर करेंगे, उसके बाद यहाँ पे वैलिडेट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद इस तरह का कुछ इंटरफेस खुलेगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, जब पैन को आधार कार्ड से लिंक करने का प्रोसेस शुरू हुआ था तब फ्री में किया जा रहा था पैन को आधार कार्ड से लिंक। उसके बाद सरकार की तरफ से एक नोटिस जारी किया गया है, जो भी व्यक्ति पैन को आधार कार्ड से लिंक करेगा उसको पाँच सौ रुपये देने पड़ेंगे। पाँच सौ रुपये के बाद यहाँ पे एक हज़ार रुपये बढ़ा दिया गया है। अब आपको पैन को आधार से लिंक करना है तो एक हज़ार रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा, नहीं तो आपका pan card इनएक्टिव कर दिया जाएगा। तो एक हज़ार रुपया पेमेंट करने के लिए continue to pay through e pay tax पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद पैन नंबर यहाँ पे इंटर करेंगे, उसके बाद दोबारा से फिर से पैन नंबर इंटर करेंगे, उसके बाद मोबाइल नंबर आप यहाँ पे इंटर करेंगे, उसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी इंटर करके कंटिन्यू वाली ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ओटीपी सक्सेसफुल हो चुका है। इसके बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं अदर पेमेंट भी आप कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले जो दिया गया है Income Tax, इसी पे आपको क्लिक करके और यहाँ पे प्रोसीड वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना। ऐसा करने के बाद यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे 2023 से 24 यहाँ पे सेलेक्ट कर देंगे, 2023 से और 24 यही आप सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद इस कॉलम में आ जाना है टाइप ऑफ पेमेंट, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आधार रिसिप्ट पाँच सौ रुपये पे आपको क्लिक कर देना है। सबसे लास्ट में आपका इस कॉलम में एक हज़ार रुपया आपको पे करना है। इसके बाद ये जो कॉलम बना हुआ है सबसे लास्ट में आपका एक हज़ार रुपया लिखा होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद आप नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से भी आप पे कर सकते हैं और यूपीआई से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। और सबसे नीचे में तीन बैंक आपको दिए गए हैं, अगर इसमें खाता हो या ना हो कोई दिक्कत नहीं है, बस इसका पेमेंट मेथड यूज करना है। और यहाँ पे ये देख लेते हैं ट्रांजैक्शन चार्ज कितना है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं HDFC bank का है बारह रुपया। तो यहाँ पे इस तरह से सभी बैंक का दिया गया है। अगर आप डेबिट कार्ड से करते हैं तो कोई भी आपको चार्ज नहीं लगेगा। तो चलिए हम यहाँ पे डेबिट कार्ड से ही कर लेते हैं पेमेंट एक हज़ार। इसके बाद आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे और ऐसा करने के बाद इस पेज को ऊपर करेंगे। उसके बाद पे नाउ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन आएगा, इसको आपको एक्सेप्ट कर देना है। ऐसा करने के बाद इस बॉक्स वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। इसके बाद सबमिट टू बैंक वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से, यूपीआई से भी आप कर सकते हैं। तो चलिए डेबिट कार्ड पे हम क्लिक करके डेबिट कार्ड से पेमेंट कर सकते हैं। तो डेबिट कार्ड से हम पेमेंट कर देते हैं और यहाँ पे card number, expiry भी भी इंटर कर देंगे और जो कार्ड पे नाम है वो भी इंटर करके आगे का प्रोसेस हम यहाँ पे करेंगे।
सी
पेमेंट सक्सेसफुल होने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे जो भी आप पेमेंट किए हैं उसका स्लिप यहाँ पे डाउनलोड कर लेंगे। पेमेंट होने के बाद अब यहाँ पे पैन को आधार कार्ड से लिंक करना है। लेकिन जब आपका पेमेंट हो जाता है पाँच से छः दिन के बाद आपको आधार कार्ड लिंक करना होगा, क्योंकि जब आप पेमेंट करते हैं तो तुरंत Income Tax वाले के पास नहीं पहुंचता है। इसके लिए पाँच से छः वर्किंग डे लग जाते हैं। तो पाँच से छः दिन के बाद फिर से आप इसी पेज पे आएंगे तो यहाँ पे लिंक आधार वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे पैन नंबर इंटर कर देना है और आधार नंबर भी इंटर कर देना है और वैलिडेट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आप Income Tax को एक हज़ार रुपया पेमेंट कर दिए हैं तो यहाँ पे इस तरह का कुछ पेमेंट आएगा, तब यहाँ पे आपको पैन से आधार कार्ड को लिंक किया जाएगा। जो आपने पेमेंट किया था वह यहाँ पे रिसीव हो चुका है, तो यहाँ पे आप कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे जो आपके आधार कार्ड में नाम है वो यहाँ पे आप फिलअप कर देंगे। अगर आपका date of birth PAN card में सही सही है तो आप जो है इस वाले बॉक्स पे आप क्लिक नहीं करेंगे, तो सबसे आप नीचे वाले बॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। सभी यूजर को पहले वाले बॉक्स जो है उस पे आपको क्लिक नहीं करना है, नीचे वाले बॉक्स पे आप क्लिक करेंगे और I agree to validate my Aadhaar पे आप क्लिक कर देंगे इस वाले बॉक्स पे। इसके बाद यहाँ पे लिंक आधार वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका रिक्वेस्ट ले लिया जाएगा कि pan card को आधार कार्ड से लिंक करना है। तो चार से पाँच घंटे के अंदर में आपका pan card Aadhaar card से लिंक कर दिया जाएगा।